हेलो दोस्तों, welcome to main point study. I hope आप सारे के सारे ठीक हो। तो आज हम करने वाले हैं chapter number six class tenth की भूगोल का, जिसका नाम है जी विनिर्माण उद्योग, और हम करने वाले हैं इसके most important question. ये बहुत ही ज़्यादा important question है क्योंकि ये सारे के सारे जितने भी इस पीडीएफ के अंदर आप क्वेश्चन देखोगे वो सारे के सारे प्रीवियस और क्वेश्चन है, किसी ना किसी एग्जाम में आ रखे हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे देखो 2011 में आया हुआ है, 16 में, 18 में, ठीक है, 19, 21, सारे के सारे किसी ना किसी एग्जाम में आ रखे हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको ये बात लिख कर दे सकता हूँ कि जो भी क्वेश्चन इस चैप्टर से रिलेटेड आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा ना, वो इसी पीडीएफ के अंदर से होने वाला है, ठीक है। बाकी जितने भी चैप्टर में सबके most important question की वीडियो बना चुका हूँ, सबका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, चलो जी स्टार्ट कर देते हैं हम हमारे क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन तो यही है कि विनिर्माण उद्योग क्या होता है। सिंपल बात है कि जब हम कच्चे माल को मूल्यवान उत्पाद में परिवर्तित कर देते हैं, वो भी अधिक मात्रा में, तो उसको हम विनिर्माण उद्योग कहते हैं, ठीक है। एक फैक्ट्री के अंदर क्या होता है, फैक्ट्री के अंदर होता है ये है कि हम रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करते हैं, वो भी बहुत बड़ी मात्रा में, तो इसीलिए उसको विनिर्माण उद्योग कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि विनिर्माण उद्योग का अर्थ क्या है। ऊपर डेफिनेशन देख ली, और इससे आर्थ और इसे आर्थिक रीढ़ की हड्डी क्यों माना जाता है। बहुत ही ज़्यादा important question है, घुमा फिरा के क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा आपसे। घुमा के ये भी पूछा जा सकता है कि विनिर्माण उद्योग जो है वो हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है, ठीक है। अब सबसे पहले तो डेफिनेशन आ, ये देखो, ये ये भी पूछा जा सकता है कि भारत जैसे देश में विनिर्माण क्षेत्र का महत्व बताइए। घुमा फिरा के आपसे ना विनिर्माण उद्योग का अगर किसी भी तरीके से आपसे पूछा जाए कि हमारी आर्थिक ताकत है या हमारे लिए क्यों ज़रूरी है, ये हमारी रीढ़ का विकास क्यों है, मतलब विकास की रीढ़ क्यों माना जाता है, तो सबका आंसर सेम ही है, क्या ये, ठीक है। मैंने देखो जब चैप्टर पढ़ाया था, मैं बता दूं सेम चैप्टर जो है विनिर्माण उद्योग का एक वीडियो के अंदर मैं कवर करवा चुका हूं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको लगता है आपके एग्जाम में टाइम है तो आप वो वीडियो जाकर देख कर आ सकते हो, बट अगर आपको लगता है कि जी टाइम नहीं है अब ज़्यादा कुछ करने का, most important question ही करेंगे, तो ये वाली वीडियो देख कर जाओ बिना किसी टेंशन के, ठीक है। यही देखो, बट टाइम है तो आप वो चैप्टर की वीडियो देखकर आ सकते हो, ठीक है। तो विनिर्माण उद्योग हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, सबसे पहली बात तो है विनिर्माण उद्योग जो है यानी फैक्ट्री वगैरह कृषि को कृषि को आधुनिक बनाता है। कैसे? हमारे विनिर्माण उद्योग में फैक्ट्री में क्या बनता है, फैक्ट्री में बनता है जी ट्रैक्टर, फैक्ट्री फैक्ट्री में बनता है जी पाइप, फैक्ट्री में बनता है जी फर्टिलाइजर यानी उर्वरक। ये सारी की सारी किस लिए, किसके लिए ज़रूरी होती है, कृषि के लिए ज़रूरी होती है। तो हमारे कृषि को आधुनिक करता है। दूसरा है ये लोगों को बेसिकली आय भी देता है, ठीक है। कृषि पर जो भार है वो निर्भरता है उसे कम करता है, यानी बहुत सारे लोग कृषि में काम करते हैं, उनके पास और कोई चारा नहीं है, तो उनको फैक्ट्री वगैरह में काम देने का, फैक्ट्री वगैरह में काम मिलता है। किसकी वजह से? विनिर्माण उद्योग की वजह से। अगर विनिर्माण उद्योग ही ना हो तो उनको काम कैसे मिलेगा फैक्ट्री में, है ना। नेक्स्ट पॉइंट है ये बेरोजगारी दूर करता है और गरीबी भी दूर करता है। जब लोगों को बेसिकली विनिर्माण उद्योग में जॉब मिलने लग जाती है तो गरीबी तो कम होती होती है। नेक्स्ट पॉइंट है पिछड़े वाले एरिया को आ, क्या बनाता है, थोड़ा सा डेवलप बनाता है और उसका क्षेत्रीय असमानता जो है उसको ख़त्म करता है। इसका मतलब है देखो जैसे कोई गांव वाला इलाका है, वहाँ पर फैक्ट्री वगैरह लगा दो तो उसका विकास होने लगेगा। तो ये है, आप घुमा फिरा के पॉइंट ये भी लिख सकते हो कि ये क्या होता है कि जिस एरिया के अंदर, जिस पिछड़े क्षेत्र के अंदर उद्योग लगना शुरू होते हैं वहाँ पर क्या होता है, विकास होना शुरू हो जाता है, ये लिख सकते हो आप। नेक्स्ट है कि विनिर्माण उद्योग से क्या होता है कि हमारा विदेशी मुद्रा भी आती है। अब देखो जो भी चीज़ हम बनाकर दूसरे देश में भेजेंगे तो वहाँ से करेंसी आएगी ना, जैसे हमें हमारे अमेरिका में हम कुछ चीज़ बनाकर भेज रहे हैं तो वहाँ से डॉलर आएंगे, तो ये पॉइंट है। और लास्ट में उस देश को ज़्यादा विकसित माना जाता है जो अधिक आ, मात्रा में कच्चे माल को मूल्यवान वस्तु में तैयार कर देता है, ठीक है। भारत चीन को जो है ना वो ज़्यादा डेवलप माना जाता है क्योंकि चीन जो है वो क्या करता है, ज़्यादा मात्रा में ज़्यादा मात्रा में रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट कर पाता है और जितना ज़्यादा तेज़ी से कर पाता है उतना ज़्यादा ही डेवलप माना जाता है। जापान भी डेवलप माना जाता है इसी की वजह से। भारत भी धीरे धीरे जो है वो बहुत तेज़ी से प्रगति कर रहा है। हम भी बहुत बड़ी मात्रा में कच्चे माल को परिवर्तित जो आ, कह सकते हो कि मूल्यवान वस्तु में कन्वर्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छोटा नागपुर जो हमारा पठारी क्षेत्र है ना, वहाँ पर हमारे स्टील के उद्योग, लोहा और स्टील के उद्योग हमें बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिलते हैं, ऐसा क्यों है? तो लोहा और इस्पात के उद्योग ज़्यादातर हमें छोटा नागपुर वाले एरिया के जो हमारे पठारी क्षेत्र है वहाँ देखने के लिए मिलते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर लोहा अयस्क की कीमत जो है वो कम है। लोहा अयस्क हमारे स्टील बनाने के लिए उपयोग होता है तो उसकी लागत वहाँ पर कम है, तो लोग वहीं पर फैक्ट्री लगा देते हैं। दूसरा, उच्च कोटि के कच्चे माल की निकटता, यानी मतलब लोहा अयस्क और और भी बहुत सारी चीज़ें मिलती है जो भी स्टील बनाने में ज़रूरी होती है और वो भी बढ़िया क्वालिटी की होती है। तीसरा है सस्ते श्रमिक, यानी बिहार, यूपी है ना, वेस्ट बंगाल से सस्ते श्रमिक यहाँ पर इस फैक्ट्री में काम करने के लिए रेडी हो जाते हैं, इसलिए ज़्यादातर लोग वहीं पर लगा देते हैं फैक्ट्री, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है स्थानीय बाजार की इनकी विशाल मांग। जो स्थानीय बाजार है यानी छत्तीसगढ़ वगैरह में, झारखंड वगैरह में बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी मात्रा में स्टील की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारी बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज़ है कार बनाने की, है ना, बर्तन वगैरह बनाने की, तो उनको स्टील की ज़रूरत पड़ती है। तो यानी जो लोग हैं वहीं पर फैक्ट्री लगा देते हैं स्टील बनाने की, ताकि उनको डायरेक्टली बेचने के लिए अपना सामान बहुत ज़्यादा दूर ना जाना पड़े। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि सूती कपड़ा उद्योग जो है ना, भारत के अंदर कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, यानी कॉटन के कपड़े जो है, कॉटन के कपड़े की जो फैक्ट्रियाँ होती है कुछ प्रॉब्लम फेस कर रही है। कौन कौन सी? पहली बात तो है आज भी बहुत सारे जो फैक्ट्री है सूती कपड़ा उद्योग की वो पुरानी मशीनें यूज़ कर रही है, ठीक है, तो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। सेकंड प्रॉब्लम है अनियमित बिजली की आपूर्ति। ट्वेंटी फोर सेवन हमारे इंडिया के अंदर बिजली नहीं आती बहुत सारे इलाकों में, जिससे इतना बढ़िया तरीके से या ज़्यादा तेज़ी से या ज़्यादा मात्रा में हम कॉटन के कपड़े नहीं बना पाते। और नेक्स्ट है कि कॉटन के कपड़े और भी बहुत सारे ऐसे आ, आप कह सकते हो कि कपड़े हैं जिनके साथ कंपटीशन फेस कर रहे हैं, यानी लोग नायलॉन वगैरह के कपड़े खरीदना पसंद करते हैं, है ना, और भी बहुत सारी कंपनी के, तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हमारी सूती कपड़ा उद्योग फेस कर रहा है। और लास्ट है जी कि हमारे भारत में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि हम धागा तो एक नंबर बनाते हैं, हमारा जो भारत का धागा होता है ना वो बहुत बढ़िया क्वालिटी का होता है जो हम दूसरी दे, दूसरे देशों में भेजते हैं, बट हमारे भारत का बना कपड़ा इतनी बढ़िया क्वालिटी का नहीं होता, ठीक है। तो इससे हमें नुकसान होता है, फ़ायदा? एक्चुअल में हमें इससे नुकसान होता है। कैसे? देखो, मान लो हमारा धागा बढ़िया क्वालिटी का बनता है तो हम दस डॉलर का धागा बनाकर दूसरी कंट्री में बेचते हैं, ओके। बट अगर हम उसी दस डॉलर का कपड़ा, मतलब उसी दस डॉलर के धागे का कपड़ा बनाकर बेचें ना, तो हमें सौ डॉलर मिलेंगे। तो यानी एक तरह से नब्बे डॉलर का नुकसान हो रहा है। तो अगर हमारी कपड़े बनाने वाली फैक्ट्री या कपड़े बनाने वाली जो तकनीक है वो ज़्यादा अच्छी होती तो हमें ज़्यादा पैसे मिलते। तो ये भी एक सूती कपड़ा उद्योग प्रॉब्लम फेस कर रहा है कि हमारे कपड़े बढ़िया क्वालिटी के नहीं बन पाते, बट जो धागा है वो बढ़िया क्वालिटी का होता है, जिससे हमें थोड़ा नुकसान हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मीठे पानी के संसाधन जो है उसमें प्रदूषण हो रहा है, आपको पता है फैक्ट्रियों की वजह से। तो कौन कौन सी फैक्ट्री है जिनकी वजह से प्रदूषण हो रहा है, ठीक है। तो जल प्रदूषण हो रहा है, आपको पता है फैक्ट्री की वजह से। कौन कौन सी फैक्ट्री है? कागज़ की, रसायन की, वस्त्र की, रंगाई की, है ना, चमड़ा उद्योग। ये सारे के सारे जो उद्योग है इनसे निकलने वाला जो कूड़ा है वो नदियों में जाता है, ठीक है, नदियों में जाता है, जिससे नदी क्या हो जाती है, प्रदूषित हो जाती है, नदी का जल प्रदूषित हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, बट उससे पहले मैं ये बता दूं आपको कि इस ये वाली जो पीडीएफ आपको दिख रही है ना, हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा या मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आके मतलब टेलीग्राम पे जाकर आप लिखोगे ना Main Point Study, तो यहाँ पर आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, इसको आप ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पर मैं पीडीएफ भी दे दूंगा, और ये देखो नीचे है ना, सबसे नीचे आपको एक लिंक मिलेगा, इस पर क्लिक करोगे ना तो ये सारे के सारे most important question, ये एमसीक्यू वगैरह, इन सब की जो वीडियो है वो आपको मिल जाएगी। तो यहाँ से देखकर आप डायरेक्टली कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है आपको, और पीडीएफ भी मैं यहीं पर दे दूंगा, ठीक है जी, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। पीडीएफ के लिए जैसे नाम है ना Main Point Study, पे क्लिक करोगे, फाइल पे आ जाना, यहाँ पर सर्च कर लेना जो भी पीडीएफ आपको चाहिए। जैसे ये देखो राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखा का पीवाईक्यूज़ की पीडीएफ hindi में यहीं पर अवेलेबल है। ओके जी, चलो। और एक और बात यार, जैसे कि आपको पता है कि हमारे Main Point Study के अलावा भी और भी चैनल है, जैसे Main Point Study को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना यार, ठीक है। मेरे को पता है बच्चे बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। और बाकी ये Main Point tech का चैनल है, बेसिकली इसके सब्सक्राइबर थोड़े जल्दी बढ़ रहे हैं, इस पर 19.5 सब्सक्राइबर है, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि पहले हमारे Main Point Study वाले पे 2 लाख सब्सक्राइबर हो, ठीक है, बट अभी पता नहीं क्यों ऐसा हो रहा है कि जो Main Point tech है उस पर थोड़े तेज़ी से सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं, और रीज़न भी है, ठीक है, क्यों? क्योंकि बेसिकली Main Point tech पे मैं ये बताता हूँ कि एक स्टूडेंट अर्न कैसे कर सकता है, ठीक है, वो कौन कौन सी वीडियो बनाकर अर्न कर सकता है, यूट्यूब पर आप कैसे वीडियो जो है एनिमेशन वीडियो बनाकर फ़ोन से अपलोड करके अर्न कैसे कर सकते हो, आप लैपटॉप से एनिमेशन वीडियो बनाकर अर्न कैसे कर सकते हो, आप वेबसाइट कैसे बना सकते हो, किस टाइप की वेबसाइट बना सकते हो फ्री में, वेबसाइट से कितनी अर्निंग होती है, मेरी पहली अर्निंग, आप दूसरों की वीडियो यूट्यूब पे कॉपी करके कैसे अर्न कर सकते हो, है ना, और भी बहुत सारी वीडियो यहाँ पर आपको मिल जाएगी। तो ये जो है <coughs> चैनल वगैरह आप देख सकते हो। और देखो मेन चीज़ ये है कि वीडियो का फ़ायदा उठाओ, ये वाला चैनल आप ही के लिए बनाया है। और बाकी Main Point Study को भी आप सब्सक्राइब कर लेना। और बाकी जो हमारे डिफरेंट चैनल है, भरत कुमार खोरवाल, ये मेरा व्लॉगिंग चैनल है, ठीक है, और एक गेमिंग चैनल है, एक बार देख लेना, अगर अच्छा लगे तो कर लेना सब्सक्राइब, वरना कोई दिक्कत नहीं है। और बाकी बच्चे जो हैं उनको notes वगैरह भी चाहिए होंगे तो notes आप हमारी वेबसाइट से जाके डाउनलोड कर सकते हो। गूगल पे जाके लिखोगे ना Main Point Study, आपके सामने वेबसाइट आ जाएगी, क्लिक करोगे class 10th पे आओगे तो ऐसा कुछ इंटरफेस खुलेगा।
ठीक है। नीचे की तरफ विनिर्माण उद्योग पे मैं डाल चुका हूँ नोट, क्लिक करोगे ना विनिर्माण उद्योग पे तो ऐसा पेज खुलेगा, यहाँ पर notes पे क्लिक करोगे तो notes की डायरेक्टली पीडीएफ ओपन हो जाएगी, ठीक है जी। ये देखो अभी खुल रहा है तो ये पीडीएफ ओपन हो गई। देखो ये notes एकदम फ्री है, कोई पेमेंट वगैरह नहीं है, ठीक है। बट देखो अभी तो मैं ये website की कॉस्ट मैनेज कर रहा हूँ, बट एक टाइम आएगा जब मेरे लिए website की कॉस्ट मैनेज करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा। तो आप अगर सपोर्ट करना चाहो तो कॉन्ट्रीब्यूटर्स के बटन से सपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। वैसे तो मैंने जैसे बोला कि अभी ये notes फ्री है, मैं चाहता इस पर प्राइस टैग लगा सकता था, बट मैंने ऐसा इसलिए नहीं किया क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको प्रॉब्लम आएगी अगर मैं इस पर प्राइस लगाऊंगा तो, जैसे बाकी लोग करते हैं, बाकी अपने notes भेजते हैं। मैं ऐसा नहीं करना चाहता क्योंकि इससे क्या होगा, जिन बच्चों को एक्चुअल में हेल्प चाहिए उनको हेल्प नहीं मिल पाएगी, ठीक है। तो अगर कोई बच्चा सपोर्ट कर सकता है तो ज़रूर करे, ठीक है। और देखो अल्टीमेटली सबसे बड़ा सपोर्ट है ना मेरे लिए यही होगा, बच्चे आप अच्छे नंबर लाओ। अगर आप मेरे को फाइनेंशियली सपोर्ट नहीं कर सकते कोई दिक्कत नहीं, आप अच्छे नंबर लाओ, ठीक है। आप जब अपनी हंड्रेड मार्क्स की वो एक रिजल्ट की एक फ़ोटो भेजोगे मेरे को और बोलोगे सर सोशल साइंस में मेरे हंड्रेड आए हैं और zero point zero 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 five percent आपका पार्टिसिपेशन है, बस मेरे लिए वो बहुत है, ठीक है जी, बहुत है, आत्मा तृप्त हो जाएगी, मेरे को लगेगा मेरी मेहनत सफल हो गई। और बाकी आप सपोर्ट करना ही चाहते हो तो आप जैसे website पे आओगे तो ऐड वगैरह मिलेगी ना, इस पर क्लिक करके दस बीस सेकंड रुक जाना, वो भी अल्टीमेटली सपोर्ट ही होगा। अब आ जाते हैं जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे। स्टील प्लांट, जो मिनी स्टील प्लांट और आ, संकलित स्टील प्लांट में क्या डिफरेंस होता है। मिनी स्टील प्लांट जो होते हैं वो छोटे होते हैं, संकलित जो होते हैं बड़े होते हैं, ठीक है। और जो हमारे मिनी स्टील प्लांट होते हैं उस पर छोटे छोटे जो है वो इस्पात की इक्विपमेंट बनाए जाते हैं, इस्पात के धातु वगैरह की चीज़ें बनाई जाती है। यहाँ पर बड़ी बड़ी स्टील की बड़ी बड़ी चीज़ें बनाई जाती है। यहाँ पर जो है वो हल्के स्टील और हल्के स्टील का और मिश्रित इस्पात का उपयोग किया जाता है, उनका उत्पादन किया जाता है। बट यहाँ पर क्या होता है, बड़े जो हमारे इस्पात है, बड़े इस्पात संयंत्र का या बड़े आपका वो स्टील की चीज़ों का उपयोग किया जाता है और बनाया जाता है। सिर्फ और सिर्फ इस्पात या स्टील पे ही फोकस किया जाता है। इस्पात का मतलब ही स्टील होता है, ठीक है, ओके। और हमारे भारत में संकलित इस्पात उद्योग का नाम क्या है? तो भारत में दो ऐसे संकलित उद्योग है, एक का नाम बता देता हूँ, जैसे सेल। सेल जो है वो हमारी भारत सरकार कंट्रोल करती है, इसका फुल फॉर्म है स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, ठीक है जी। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौजूदा ताज़े जल संसाधन पर दबाव बढ़कर, मतलब भारत, ओके मैं सीधा सीधा क्वेश्चन समझा देता हूँ। दिक्कत यह है कि जैसे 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 उद्योग भारत में बढ़ रहे हैं ना, वैसे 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 हमारे जल संसाधन पे भी दबाव पड़ रहा है। ऐसा क्यों है? देखो सिंपल सीधी बात है, पहली बात तो यह है जैसे जैसे पहले क्या थे उद्योग कम थे, बट अब उद्योग बढ़ गए हैं। उद्योग को देखो डायरेक्टली पानी तो चाहिए होता है, और आपको पता है ना उनको बिजली भी चाहिए होती है, और बिजली भी हमारे भारत में किससे बनाई जाती है, 22% बिजली आज भी भारत से 22% इलेक्ट्रिसिटी पानी से बनाई जाती है। तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जो है फैक्ट्रियों के बढ़ने से पानी से बिजली वगैरह जो है बनाना, मतलब पानी पे प्रेशर पड़ रहा है, पानी के संसाधनों पे प्रेशर पड़ रहा है, अब उनको ज़्यादा बिजली बनानी पड़ती है और फैक्ट्रियों में तो यूज़ होती होती है।
नेक्स्ट है कि दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि हमारी जो बहुराष्ट्रीय कंपनी है ना, जो भी एमएनसी वगैरह है, जो भी कंपनियां वगैरह है, वो ज़्यादातर फैक्ट्री अपनी उसी जगह पर लगाती है। कहाँ पर? जहाँ पर पानी हो, यानी नदियों के पास लगाती है, ठीक है। और तीसरी प्रॉब्लम ये है कि गांव वाले इलाके में जैसे जैसे फैक्ट्री लगना शुरू होती है ना, उसका औद्योगिकरण तो होता है, बट उसी तरीके से उन फैक्ट्रियों को पानी चाहिए होता है, जिसकी वजह से जो नॉर्मल लोग वहाँ पर रह रहे होते हैं तो उनको पानी नहीं मिल पाता। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हमारे कि हाल ही के वर्षों में चीनी मिलों को भारत के दक्षिणी राज्यों में ध्यान केंद्रित करने की प्रवृत्ति क्यों है? इसका मतलब है, मैं सीधा क्वेश्चन समझा देता हूँ आपको। भारत में आप देखोगे ना, आपको पता है कि पूरी भारत, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा गन्ना जो है वो ब्राज़ील में उगाया जाता है, सेकंड नंबर पे भारत में उगाया जाता है, और भारत में भी सबसे ज़्यादा जो है यूपी में उगाया जाता है गन्ना, और इसी वजह से यूपी के अंदर आपको सबसे ज़्यादा गन्ने की मिलें भी मिलेगी, है ना। बट आज भारत के दक्षिणी क्षेत्रों में भी हमारे मिलें वगैरह लगाई जा रही है चीनी की। तो इसका क्या कारण है? तो इसका कारण मैं आपको वैसे ही बता देता हूँ। भारत के दक्षिणी क्षेत्र में मिलें लगाने का कारण ये है कि वहाँ पर भी गन्ना उगाया जाता है। गन्ने के अंदर एक कंटेंट होता है जिसको कहते हैं सुक्रोज कंटेंट, जिसकी वजह से गन्ना मीठा रहता है। तो दक्षिणी भारत में जो गन्ना उगाया जाता है उनमें सुक्रोज कंटेंट अच्छा होता है। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि हमारे दक्षिणी भारत में जो सहकारी समितियाँ हैं, ठीक है, वो बहुत ही ज़्यादा सफल है। सहकारी समितियाँ क्या होती है बेसिकली, इसमें क्या होता है कि जैसे जो बंदा, जैसे मान लो मैं गन्ना उगा रहा हूँ और मैंने ही चीनी की फैक्ट्री खोल ली, तो ये सहकारी समिति कहलाएगा, ठीक है। तो दक्षिणी भारत में भी ऐसा ही है, जिन बंदों के गन्नों के खेत होते हैं वही चीनी की फैक्ट्री भी खोल लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में ना जो लोहा इस्पात उद्योग है वो बहुत सारी परेशानियों का सामना कर रहा है। घुमा फिरा के क्वेश्चन यही पूछा गया है। क्वेश्चन एक बार रीड कर लेना, लैंग्वेज थोड़ी सी इसकी ऐसी लग रही होगी आपको कि समझ ही नहीं आ रहा होगा इसमें क्या पूछा है, बट ईजी क्वेश्चन है। घुमा फिरा के यही पूछा है कि हमारा लोहा इस्पात उद्योग जो है वो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री इतना अच्छा नहीं कर पा रही जितना उन्हें करना चाहिए, तो ऐसा क्यों है, ठीक है। तो पहली बात तो यह है कि भारत के अंदर उच्च लागत है कोकिंग कोयले की, ठीक है। कोकिंग कोयला बेसिकली वो चीज़ होती है जो स्टील बनाने में उपयोग में आता है, बट ये थोड़ा महंगा होता है कि ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। और दूसरी बात है सीमित उपलब्धता, मिलता भी नहीं है आसानी से। नेक्स्ट है कि श्रमिक की कम उत्पादकता होती है, यानी श्रमिक बढ़िया नहीं होते, इतने बढ़िया लेबर नहीं है हमारे जो स्किल्ड हो। नेक्स्ट है कि बिजली वगैरह 24 घंटे नहीं आती और पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर, रोड वगैरह इतना अच्छा नहीं है, ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, उद्योगों को उनकी मुख्य भूमिका के आधार पर वर्गीकृत करें। देखो एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कितने प्रकार के उद्योग है ये आप याद रखना। तो मैं आपको बता दूँ भूमिका के आधार पे ना दो टाइप के उद्योग होते हैं, एक तो होते हैं उपभोक्ता उद्योग और एक होते हैं आधारभूत उद्योग, उपभोग आधारभूत उद्योग।
ठीक है। उपभोक्ता उद्योग क्यों होते हैं? वो फैक्ट्रियाँ, उप, उपभोक्ता उद्योग क्या होते हैं? वो फैक्ट्रियाँ जो जो भी चीज़ें बनाती है ना वो डायरेक्टली लोगों के पास बिकने के लिए जाती है। जैसे चीनी की फैक्ट्री, कहाँ जाएगी चीनी? लोगों के पास ही बिकने के लिए। टूथपेस्ट की फैक्ट्री, कहाँ जाएगा टूथपेस्ट? लोगों के पास बिकने के लिए। सिलाई मशीन कहाँ जाएगी? लोगों के पास बिकने के लिए, है ना। पंखा कहाँ जाएगा? लोगों के पास बिकने के लिए। तो उसको कहते हैं उपभोक्ता उद्योग, जो डायरेक्टली उपभोक्ता के पास बिकने के लिए जाता है। आधारभूत उद्योग वो उद्योग होते हैं जिनका सामान डायरेक्टली लोगों के पास नहीं, दूसरी कंपनियों में जाता है। जैसे कि आयरन एंड स्टील, लोहा और इस्पात का कोई उद्योग है तो वो क्या अपना लोहा डायरेक्टली लोगों के पास बेचता है? क्या आपने कभी लोहा खरीदा है अलग से? नहीं ना। तो वो डायरेक्टली कहाँ जाता है? दूसरी किसी फैक्ट्री में, कार बनाने वाली फैक्ट्री में, बर्तन बनाने वाली फैक्ट्री में, मशीनें बनाने वाली फैक्ट्री में जाता है। तो इसलिए उसको आधारभूत उद्योग कहते हैं। जो उद्योग अपना माल जो है वो दूसरी फैक्ट्री में भेजे और दूसरी फैक्ट्री वाले उसको कच्चा माल की तरह यूज़ करे तो उसको हम कहते हैं आधारभूत उद्योग, ठीक है। नेक्स्ट है कि हमारा चीनी उद्योग है ना, जो हमारी चीनी की फैक्ट्री है भारत के अंदर, वो बहुत सारी प्रॉब्लम फेस कर रही है। कौन कौन सी प्रॉब्लम है, चुनौतियाँ हैं जो वो फेस कर रही है। पहला तो है अल्पकालिक होना। देखो गन्ना जो है आपको पता है खरीफ क्रॉप है, खरीफ फसल है। खरीफ जो है वो सिर्फ बारिश के सीज़न में उगाई जाती है, तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम है कि चीनी जो है वो पूरे साल नहीं बन सकती है ना, क्योंकि गन्ना उपलब्ध नहीं हो पाता। नेक्स्ट है कि आज भी पुराने तरीके से हम चीनी बनाते हैं, ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तीसरा है जी परिवहन इतना अच्छा नहीं है, जिसकी वजह से क्या होता है, मैंने बताया था गन्ने में एक सुक्रोज कंटेंट होता है और एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं ना जब, तो सुक्रोज कंटेंट कम हो जाता है। तो कभी कभार क्या होता है, ट्रांसपोर्ट में एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में ज़्यादा टाइम लग जाता है, जिसकी वजह से गन्ना कड़वा हो जाता है, उसमें से मिठास कम हो जाती है, उसमें से सुक्रोज कम हो जाता है। और नेक्स्ट है कि आपको पता है कि जब हम गन्ने से चीनी बनाते हैं ना, तो होता क्या है कि बहुत सारा जो गन्ने का वेस्ट बच जाता है, तो उसको हम ढंग से यूज़ नहीं कर पा रहे, अधिकतम इस्तेमाल नहीं कर पा रहे, तो ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि विनिर्माण उद्योग क्या है और कच्चा माल जो है उसके स्रोत के आधार पर उद्योगों को किसमें वर्गीकृत किया गया है। तो जो बेसिकली अगर आपसे पूछा जाए कि उद्योग जो है वो कच्चे माल के स्रोत के आधार पर कितने में डिवाइड है, दो में डिवाइड है। एक तो कृषि आधारित उद्योग और एक होता है खनिज आधारित उद्योग। बड़ा सिंपल है, वो उद्योग जिनका कच्चा माल खेतों में उगता हो उसको कहते हैं कृषि आधारित उद्योग। जैसे कि कॉटन की फैक्ट्री, कॉटन के कपड़े की फैक्ट्री, कॉटन के कपड़े की फैक्ट्री में कच्चा माल क्या है, कॉटन। कहाँ पर उगता है, खेतों में, है ना। चीनी, चीनी की फैक्ट्री, चीनी के लिए कच्चा माल क्या है, गन्ना। कहाँ उगता है, खेतों में, तो वो कृषि आधारित उद्योग हो गए, ठीक है। खनिज आधारित उद्योग वो होते हैं जिनका कच्चा माल ज़मीन से खोद कर निकाला जाता है, जैसे कि आपका लोहा और इस्पात उद्योग, सीमेंट उद्योग, ऑटोमोबाइल उद्योग, ठीक है। जैसे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में आपको क्या चाहिए, स्टील वगैरह चाहिए, कहाँ से आता है, ज़मीन के नीचे से जो है वो अलग अलग चीज़ें निकाली जाती है, फिर उससे स्टील बनाया जाता है, है ना। सीमेंट, सीमेंट उद्योग में जो चीज़ें मिलती, मतलब जो है सीमेंट जिससे बनाया जाता है, क्या वो खेतों में उगता है? नहीं, उसको ज़मीन से खोद कर निकाला जाता है, तो वो होते हैं खनिज आधारित उद्योग, यानी कि वो उद्योग जिनमें जिनको बनाने के लिए खनिज की का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है कि जो मोटर गाड़ी उद्योग है ना, उदारीकरण के आने से उनको क्या प्रभाव पड़ा है। उदारीकरण एक ऐसी पॉलिसी है जो सरकार लेकर आई थी 1991 में, इसको एलपीजी भी कहा जाता है, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबल ग्लोबलाइजेशन, उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण। तो इससे है ना हमारे जो मोटर गाड़ी उद्योग है यानी कार की ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को फ़ायदा हुआ था। क्या फ़ायदा हुआ था? नए नए प्रकार की कारें आने लगी भारत में, नई तकनीकें आने लग गई, दूसरे देशों ने भारत के अंदर निवेश करना स्टार्ट कर दिया है ना। 1991 के बाद ही बाहर की कंपनियों ने इंडिया के अंदर निवेश करना स्टार्ट कर दिया और अपनी कारें बेचना शुरू कर दी, जैसे रिनॉल्ट डस्टर हो गया, होंडा हो गया, सुजुकी हो गया, ये सारी की सारी कंपनियां। नेक्स्ट है कि औद्योगिक विकास के साथ वैश्विक विकास भी हुआ, ठीक है, मतलब औद्योगिक विकास तो हुआ ही हुआ, इसके साथ वैश्विक विकास भी हुआ, भारत का भी हुआ और भारत की जो जो भी मोटर गाड़ियाँ हैं ना वो बिल्कुल इंटरनेशनल लेवल की बनने लगी। और साथ में है कि देश की कई कंपनियां भी आगे बढ़ने में मदद मिली, बहुत सारी भारत की कंपनियों को भी, और वो दूसरे देशों में अपनी कारें बेच पाई, जैसे टाटा, इनको बहुत फ़ायदा हुआ था, ठीक है, 1991 की पॉलिसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जूट, आपको पता है जूट जो है वो भारत, जूट का मतलब होता है पटसन, hindi में बता देता हूँ मैं, पटसन, ठीक है, पटसन जिससे वो रस्सी नहीं बनाई जाती गोल्डन कलर की, वो होता है पटसन। तो जो पटसन होता है ना उसको बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार ने क्या किया है, तो मैं आपको बता दूं, भारत सरकार है ना एक जूट, एक राष्ट्रीय जूट नीति या राष्ट्रीय पटसन नीति लेकर आई थी 2005 में, जिसमें ये इसका उद्देश्य ये था कि भारत के अंदर कैसे जूट को, जूट के उत्पादन को बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में है ना जो पटसन का जो जो भी मिले हैं ना भारत में पटसन की, वो ज़्यादातर आपको हुगली रिवर के, हुगली नदी के पास ही देखने के लिए मिलेगी। क्यों, ऐसा क्या है हुगली रिवर के पास? तो यही सारे के सारे रीज़न है जो आपको लिखने हैं। पहली बात तो कि हमारी ज़्यादातर जो है जूट की मिले, जूट बोल दूँ ना मैं, पटसन को जूट बोल दूँ कोई दिक्कत तो नहीं है ना, इंग्लिश में जूट ही बोलते हैं, ठीक है। तो जो ज़्यादातर जूट है ना भारत के अंदर वो हमारा हुगली रिवर के पास ही उगाया जाता है, तो इसकी वजह से हमें हुगली रिवर के पास ही जूट की फैक्ट्रियाँ देखने के लिए मिलती है। नेक्स्ट है यहाँ पर जल परिवहन, सड़कें, रेल, ये सारी चीज़ें जो है वो तो मिलती मिलती है और बहुत ही सस्ती है। आपको पता है हुगली रिवर के पास से फिर नीचे की तरफ हम जाएंगे तो पूरा बे ऑफ बंगाल है, बंगाल की खाड़ी है, तो वहाँ से दूसरे देशों में आसानी से भेजा जा सकता है, है ना। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर जो कच्चा पटसन है वो उस कच्चे पटसन को, मतलब पटसन को उगाने के लिए ना बहुत प्रचुर मात्रा में पानी चाहिए होता है, तो हुगली रिवर से पानी भी मिल जाता है, तो इसकी वजह से भी हम ज़्यादातर आपको जूट की फैक्ट्रियाँ जो है वो हुगली रिवर के पास ही देखने के लिए मिलती है। और नेक्स्ट है यहाँ पर जो है वो बहुत सस्ते श्रमिक होते हैं, बिहार के, उड़ीसा के, यूपी के, सारे के सारे वेस्ट बंगाल में हुगली रिवर के पास आ जाते हैं और काम करने के लिए रेडी हो जाते हैं हमारी मीलों में, ओके। और नेक्स्ट है कि हुगली रिवर के पास है ना एक मतलब हुगली रिवर कहाँ पर है, कोलकाता के अंदर। कोलकाता क्या है, एक नगरीय केंद्र है। इस नगरीय केंद्र का क्या फ़ायदा होता है, यहाँ पर बैंक है, यहाँ पर इंश्योरेंस कंपनी है, है ना, यहाँ पर जो है बहुत सारी फैसिलिटी वगैरह देती है जो कोलकाता है, कोलकाता के अंदर बहुत सारे बैंक वगैरह हैं, बीमा फैसिलिटी, ये क्या करती है, जूट की जो भी फैक्ट्रियाँ होती है ना उन सबको बैंक में लोन देने के लिए, इंश्योरेंस देने के लिए रेडी हो जाती है। तो इसलिए भी बेल, बेस और बेसिकली इसी वजह से हुगली रिवर के पास ही, क्योंकि सारी की सारी फैसिलिटी जब हमारे हुगली रिवर के पास ही मिल जाती है हमारे <coughs> मील के मालिकों को, तो इसलिए वो क्या करते हैं, वो सोचते हैं यार यहीं पर लगा लो मील, क्योंकि यहाँ उग भी रहा है और पानी भी मिल जाता है अच्छे उसमें, और यातायात भी सस्ता है, श्रमिक भी मिल जाते हैं, और बैंकिंग फैसिलिटी भी हमें यहीं पर मिल रही है, तो इसलिए वो यहीं पर लगा लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कृषि और उद्योग एक दूसरे के पूरक हैं, यानी कृषि और उद्योग साथ साथ में चलते हैं। इसका क्या मतलब है, देखो उद्योग में क्या बनता है, उद्योग में बनता है ट्रैक्टर, कहाँ पर यूज़ होता है, खेतों में। उद्योग में क्या बनते हैं, उर्वरक, फर्टिलाइज़र, कहाँ उपयोग होते हैं, खेतों में। उद्योग में बनते हैं पाइप, जो कैसे उपयोग होते हैं, कृषि के में पानी वगैरह ले जाने के लिए पाइपों का उपयोग होता है खेतों में। तो इन सब का उद्योग में जो भी ज़्यादातर चीज़ें बनाई जाती है वो कृषि के लिए लाभदायक है। तो देखो यानी जो भी जब उद्योग वगैरह ऐसी चीज़ें बनाएगा और किसानों को देगा तो इससे किसानों बेचेगा मतलब किसानों को, तो किसानों को फ़ायदा होगा, कृषि की बढ़ोतरी होगी, है ना। तो यानी उद्योग के बढ़ने से कृषि को फ़ायदा होगा, है ना। और एक्चुअल में इससे उद्योग को भी फ़ायदा होता है। कैसे, देखो उनको है ना एक वो मिल जाता है, कस्टमर मिल जाता है, है ना। अब उद्योग में बने जो ट्रैक्टर हैं, जो टूल्स है, जो हल है, ठीक है, जो पाइप वगैरह हैं, ये कौन खरीदेगा, किसान खरीदेंगे। तो इसलिए कृषि के बढ़ने से उद्योग बढ़ेंगे और उद्योग के बढ़ने से कृषि बढ़ेगी, ठीक है। बाकी आंसर आपको लिखा हुआ ही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये बहुत important question है कि भारत के अंदर है ना औद्योगिक प्रदूषण को कम करने के लिए आप क्या-क्या कर सकते हो। पहले तो दो तीन पॉइंट है, ठीक है, मैं वैसे ही बता देता हूँ आपको। पहले तो आप क्या कर सकते हो कि भारत के प्रदूषण को कम करने के लिए आप क्या कर सकते हो, सख्त से सख्त कानून बना सकते हो, है ना। और चिमनी वाला जो धुआँ होता है, एयर पॉल्यूशन जो होता है ना, उसको कम करने के लिए, यानी वायु प्रदूषण को कम करने के लिए आप क्या कर सकते हो, जो चिमनी से धुआँ निकलता है तो चिमनी जो जो होती है उनके मालिकों को ये बोल दिया जाए कि इसके ऊपर आप एक कपड़ा लगा लो, ठीक है, जिससे क्या हो, कपड़ा फिल्टर लगा लो, जिससे क्या हो धुएँ के अंदर जो भी हार्मफुल पार्टिकल्स है वो बाहर ना निकल पाए और कपड़े में ही दब के रह जाए। तो ये दूसरा काम आप कर सकते हो। ज़्यादा धुआँ ना हो, इसकी जगह आप कोयले की जगह आप किसका, तेल का या गैस का उपयोग कर सकते हो, ये एक तीसरा तरीका है। चौथा है कि जो गरम-गरम पानी आप नदियों में डालते हो उसको पहले ठंडा कर लेना चाहिए, है ना। और जो भी हार्मफुल केमिकल होते हैं पानी के अंदर डालने से पहले, नदियों के पानी के अंदर डालने से पहले आप उस हार्मफुल केमिकल को अलग कर लो। तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो ताकि प्रदूषण ना हो, कम से कम हो, ठीक है। नेक्स्ट है किसी भी उद्योग के स्थान को प्रभावित करने वाले पांच कारक। क्वेश्चन सिंपल है, जब भी आप एक फैक्ट्री लगाने का सोचते हो तो आपके दिमाग में क्या-क्या चीज़ें आती है, किन-किन चीज़ों का ध्यान रखते हो आप? सबसे पहले तो ये ध्यान रखते हो कि यार मेरे को फैक्ट्री जहाँ पर भी मैं लगा रहा हूँ आसपास में एक कच्चा माल मिल जाए। मान लो अगर मैं जूते की, अगर मान लो मैं गन्ने की फैक्ट्री लगा, चीनी की फैक्ट्री लगा रहा हूँ, तो मैं यह ध्यान रखूँगा यार आसपास में मेरे को गन्ना मिल जाए, सस्ते काम करने वाले श्रमिक मिल जाए, ठीक है, बैंक से लोन यानी बैंक वगैरह भी पास में हो, इलेक्ट्रिसिटी सही आती हो, बाज़ार भी पास में हो, बाज़ार यानी जो भी मैं मान लो चीनी वगैरह बना रहा हूँ तो ख़रीदने वाले लोग भी पास ही में रहते हो। तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखकर ही कोई बंदा या कोई भी मालिक जो है वो अपना आ, क्या करता है, स्थान डिसाइड करता है अपनी उद्योग का। नेक्स्ट क्वेश्चन, और भी बहुत सारी जैसे जैसे परिवहन तेज होना चाहिए और बैंक सुविधा होनी चाहिए। ओके, नेक्स्ट है कि स्वामित्व के आधार पर जो है विनिर्माण उद्योग कितने में डिवाइड है। विनिर्माण उद्योग की डेफिनेशन भी पूछी है, बट विनिर्माण उद्योग की डेफिनेशन तो अपने को पता ही है, ठीक है। तो बेसिकली मैं आपको बता दूं, स्वामित्व के आधार पर जो उद्योग होते हैं ना वो चार प्रकार के होते हैं, ठीक है। कौन कौन से? पहले तो होते हैं जी सार्वजनिक। सार्वजनिक उद्योग वो होते हैं जो सरकार के कंट्रोल में होते हैं, जैसे कि भेल, जैसे कि SAIL, steel authority of India और भारतीय हैवी इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड। ये दोनों की दोनों क्या है, सरकार के अंडर है। पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट इसका शेयर जो है वो सरकार के पास है। सरकारी सरकार ये कंपनी चलाती है, तो ये क्या है, सार्वजनिक क्षेत्र है, ठीक है जी। ओके, निजी उद्योग वो होते हैं जिन उद्योग पर आ, किसी निजी पर्सन का अधिकार हो, सरकार का उसका कोई लेना देना ना हो। जैसे कि रिलायंस, रिलायंस किसकी है, अंबानी की, सरकार की तो नहीं है ना, अंबानी की है, तो ये क्या है, निजी उद्योग है। TISCO, Tata iron and steel industry किसकी है, रतन टाटा की है ना, तो प्राइवेट बंदों की है, तो इसलिए उसको कहते हैं निजी उद्योग। संयुक्त उद्योग वो होते हैं जो सरकार और प्राइवेट बंदे मिलकर चलाए, जैसे कि ऑल इंडिया लिमिटेड, इसमें सरकार का भी कुछ शेयर है और निजी बंदों का भी कुछ शेयर है। सबसे इंपॉर्टेंट है सहकारी उद्योग। ऊपर हमने इसके बारे में बात भी करी थी जब हमने देखा था कि दक्षिणी भारत में जो चीनी उद्योग है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, क्योंकि दक्षिणी भारत में सहकारी उद्योग बहुत ज़्यादा है। सहकारी उद्योग वो होते हैं जिन उद्योग के जो मालिक होते हैं वही कच्चा माल लेकर आते हैं। जैसे कि मान लो मेरा गन्ने का खेत है, मैंने चीनी की फैक्ट्री खोल दी और मैं ही उस चीनी की फैक्ट्री में गन्ना लेकर आ रहा हूँ। यानी बेसिकली जो हमारा सहकारी उद्योग होते हैं ये वो उद्योग होते हैं जिसके अंदर जो कच्चा माल लाने वाला है ना वही उस उद्योग का मालिक होता है, तो उसको कहते हैं सहकारी उद्योग। बाकी डेफिनेशन आप देख सकते हो, ठीक है। और सहकारी उद्योग महाराष्ट्र में होता है, ठीक है। हमारे केरला के अंदर नारियल से आधारित जो उद्योग होते हैं वो भी एक सहकारी उद्योग है, ठीक है। यानी हमारे केरला के अंदर जिन बंदों का नार नारियल का खेत होता है ना, बेसिकली नारियल वगैरह जो उगाते हैं, वही अपनी छाल की यानी रस्सी बनाने की, क्योंकि नारियल के छिलकों से रस्सी भी बनती है, तो उसी की फैक्ट्री भी खोल लेते हैं पास ही में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारत का एक एक ऑर्गेनाइजेशन है भारत सरकार का जिसका नाम है national thermal power corporation NTPC। वो भी पर्यावरण को बचाने के लिए बहुत सारे स्टेप ले रहा है, इसलिए उसको बहुत सारे अवार्ड भी दिए गए हैं। क्या क्या स्टेप ले रहा है? तो पहली बात है वो अपनी जो भी मशीनें हैं ना उनको अप टू डेट रखता है। पुरानी मशीनें ज़्यादा पॉल्यूशन करती है तो अपनी मशीनों को अप टू डेट रख, रखता है जिससे कम से कम पॉल्यूशन हो। सेकंड है कि क्या करता है कि जो भी कचरा होता है ना उसको राख में कन्वर्ट करने की कोशिश करता है, ठीक है। देखो मान लो दस किलो कचरा है, जब उसको राख में कन्वर्ट करते हो तो एक किलो भी नहीं रहता, वो कम हो जाता है एक किलो से भी। तो इससे क्या होता है, न्यूनतम उत्पादन होता है अपशिष्ट पदार्थों का, है ना। तीसरा है ये अपने आसपास के एरिया में ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाता है, क्योंकि आपको पता है पेड़ लगाने से जो है वो थोड़ा एनवायरनमेंट जो है वो साफ़ रहता है, है ना, स्वच्छ रहता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि जो तरल अपशिष्ट होते हैं उनका प्रबंधन, है ना, यहाँ जो भी पानी निकल रहा होता है, गर्म पानी निकल रहा होता है हमारी फैक्ट्रियों के अंदर से, उसको ठंडे करने का ध्यान रखता है एनटीपीसी।
है ना। जो उनकी मतलब जो भी एनटीपीसी की फैक्ट्री जो भी प्रदूषण वगैरह करती है उसको उसको जल चक्र, जल चक्र का मतलब ये होता है जलीय चक्र, ठीक है, पुनर्चक्र, यानी वो अपने उस फैक्ट्री से निकलने वाला जो भी गंदा पानी होता है उसको दोबारा यूज़ करने की कोशिश करती है, ताकि गंदा तो हो ही गया पानी, अब दूसरा नया पानी वेस्ट ना हो, इसके लिए उसी पानी को यूज़ करने की कोशिश करती है, ठीक है। नदियों से जो प्रदूषण जो होता है नदी का, उसको कम करने के लिए भी बहुत सारे स्टेप लेती है। अगर गर्म पानी जो है तो उसको पहले ठंडा करके फिर नदियों में डालेगी। तो ये सारी की सारी चीज़ों का ध्यान रखती है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो हमारी एनटीपीसी है ना, वो क्या करती है कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि वो मॉनिटर भी करती है। वो ये भी देखती है कि पिछले साल हमने कितना प्रदूषण करा और इस साल हम उस प्रदूषण को कैसे कम कर सकते हैं और अगले साल कैसे कम कर सकते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि आपको ना ज़्यादातर जो सूती कपड़ा उद्योग है ना, वो आपको मुंबई और अहमदाबाद में देखने के लिए मिलेगा। क्यों? सिंपल रीज़न है। क्यों? क्योंकि मुंबई और अहमदाबाद में सबसे पहली बात तो ये है कि यहाँ पर जो है वो सूती यानी रुई जो है या कपास जो है बहुत बड़ी मात्रा में उगाई जाती है, क्योंकि आपको पता है मुंबई और हमारे अहमदाबाद आपको पता है गुजरात में है। तो मुंबई और गुजरात, अहमदाबाद को गुजरात बोल दूँ तो कोई दिक्कत नहीं है, एक ही बात है। तो मुंबई और गुजरात में होती है काली सॉइल, ब्लैक सॉइल, काली मृदा, जिसके अंदर आपका कॉटन बहुत अच्छी क्वालिटी का उगता है, ठीक है। तो इसकी वजह से हमें ज़्यादातर ये सूती कपड़ा उद्योग भी वहीं पर देखने के लिए मिलते हैं, क्योंकि वहाँ पर कॉटन मिल जाता है। दूसरी बात है यहाँ पर पतन वगैरह है, पतन वगैरह यानी आपको पता है ये पोर्ट वाला इलाका है, है ना, ये यहाँ पर गुजरात में और महाराष्ट्र में, जिससे दूसरी देशों के अंदर भी सूती कपड़ा उद्योग भेजा जा सकता है। हमारा जलवायु भी यहाँ की अच्छी है, ठीक है। तो ये सारे के सारे कुछ कारण हैं जिसकी वजह से मुंबई और अहमदाबाद में ही आपको ज़्यादातर फैक्ट्री देखने के लिए मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बहुत ही ज़्यादा important question है कि भारत में ना सॉफ्टवेयर, पहले तो सॉफ्टवेयर प्रौद्योगिकी पार्क होते क्या हैं। अब इससे रिलेटेड मैप भी आता है, मैप की भी मैं वीडियो जो है वो टेलीग्राम पे वैसे आपको मिल जाएगी। यहाँ पर ये देखो मैप की, ऑल मैप की भी वीडियो दे रखी होगी, कार्टून बेस्ड क्वेश्चन भी दे रखे हैं वैसे तो मैंने, जो भी पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन होते हैं वो भी है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो जो सॉफ्टवेयर प्रौद्योगिकी पार्क होते हैं ना, वो क्या होते हैं बेसिकली सॉफ्टवेयर उद्योग, ये मैं मैप में बता दूंगा अलग से, वीडियो देख लेना, मैप की क्लियर हो जाएगी। बट सॉफ्टवेयर प्रौद्योगिकी पार्क वो पार्क होते हैं जो सरकार बनाती है, ये ऐसा पार्क नहीं होता। बेसिकली सॉफ्टवेयर प्रौद्योगिकी पार्क में सॉफ्टवेयर विशेषज्ञ जो होते हैं उनके लिए बनाई जाती है, ताकि उच्च डेटा संचार सुविधा उनको प्रदान की जा सके। जैसे कि मान लो मैं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ, लेट्स एज्यूम, और नॉर्मल जो है वो 100 M B P S, दो सौ एम बी पी एस की स्पीड आती है, बट मान लो मेरे को सॉफ्टवेयर बनाना है जिसमें मेरे को दो, दो जी बी पी एस या तीन या दस जी बी पी एस की स्पीड चाहिए, है ना, या सौ जी बी पी एस की स्पीड चाहिए, लेट्स एज्यूम। तो ये जो सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है मेरे लिए बनाया है सरकार ने, ताकि मेरे जैसे सॉफ्टवेयर इंजीनियर जो है जिनको बहुत हाई डेटा स्पीड कम्युनिकेशन की ज़रूरत पड़े, वो यहाँ पर आके अपना काम वगैरह कर सके, ठीक है जी। इस उद्योग का फ़ायदा क्या हो रहा है? इस उद्योग का सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये हो रहा है कि ये रोज़गार वगैरह बढ़ा रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा लोग अब ये सॉफ्टवेयर वगैरह में काम करने के लिए रेडी हैं। <coughs> नेक्स्ट फ़ायदा ये है कि थर्टी परसेंट जो वर्कफोर्स है वो महिलाएँ हैं। नेक्स्ट फ़ायदा ये है कि इन तीन चार सालों में कोविड को हटा दे तो लास्ट के जो पाँच दस साल क्या देते हैं, इसमें ये जो हमारा आईटी सेक्टर है वो बहुत तेज़ी से बढ़ा है। और लास्ट है कि इससे हमारा बेसिकली हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों में ही, भारत के हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर जो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग है, दोनों दोनों ही भारत के अंदर उसकी वृद्धि हुई है, ठीक है। हार्डवेयर में भी भारत थोड़ा अच्छा डेवलप कर रहा है और सॉफ्टवेयर में भी, तो ये फ़ायदा हो रहा है, ठीक है। ये इस चैप्टर के बहुत ही ज़्यादा important question है, जो भी क्वेश्चन आएंगे ना आपके इसी पीडीएफ के अंदर से आएंगे। बाकी जो भी चैप्टर है आपके अलग अलग, उन सब की वीडियो मैं बना चुका हूँ, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वन शॉट वीडियो भी मिल जाएगी। अब इसके एमसीक्यू देखना मत भूलना, क्योंकि आपको पता है एक एक मार्क्स से भी क्वेश्चन अच्छे आते हैं, ऐसा नहीं है कि एक एक मार्क्स से क्वेश्चन नहीं आएंगे, एक एक मार्क्स से भी क्वेश्चन आएंगे, तो एमसीक्यू देखना मत भूलना। और बाकी अगर आपके एग्जाम में टाइम है तो एक वन शॉट वीडियो देख लो, अगर टाइम नहीं लगता आपको कि सर नहीं है वन टाइम, तो ये जितने भी क्वेश्चन है ना बहुत अच्छे से, बहुत ही प्यार से इसको अच्छे से लर्न कर लेना। आंसर फॉर्मेशन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी जो हमारे डिफरेंट डिफरेंट चैनल है उनको आप सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। एग्जाम के बाद Main Point tech को देखना मत भूलना, अभी तो चलो आपके एग्जाम है तो थोड़ा रुक जाना, जैसे एग्जाम खत्म हो Main Point tech पे टूट पड़ना, जितनी वीडियो देखनी है। बहुत सारे बच्चों ने हंड्रेड डॉलर अर्न कर लिए हैं, है ना, और आपको भी उसमें शामिल होना है। मैं लिस्ट वगैरह बनाऊंगा बच्चों के फिर, क्योंकि अब मैं सोच रहा हूँ कि लिस्ट वगैरह बनाऊँ किस किस बच्चों ने अर्न किया है ताकि उनका भी प्रमोशन हो जाए, ठीक है। और बाकी जैसे हमारी वेबसाइट है, यहाँ पर आपके notes आप दे रखे हैं, आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। अगर कोई बच्चा सपोर्ट कर सकता है तो मोस्ट वेलकम है जी। और देखो सपोर्ट कितना छोटा है बड़ा है वो मैटर नहीं करता, सपोर्ट मैटर करता है, ठीक है। जब बच्चा थोड़ा सा करता है मेरे लिए, फिर मेरे दिमाग में आता है जब बच्चा इतना कर रहा है तो फिर मेरे को तो अपना थाउजेंड परसेंट देना चाहिए, तो एक मोटिवेशन मिलती है, सबसे बड़ी बात, ठीक है। चलो तो बाकी ये हमारे चैनल को सब्सक्राइब वगैरह कर लेना, अलग अलग जो है Main Point study को सब्सक्राइब कर लेना, और बाकी जो हमारे notes है वो आप वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना मत भूलना। बाकी मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। इसकी जो पीडीएफ है ये भी मैं टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thanks for support, bye bye.